आज हम काइन्स अफ लिटरिचर में एक अगली टाइप अफ लिटरिचर पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम कहते हैं इस्टॉरिकल इवेंट्स और हम यह देखेंगे कि स्टॉरिकल इवेंट्स पढ़ना क्यों जरूरी हैं और वो हमें क्या सोचने में आ क्या करने में मदद देते हैं सो सबसे पहले तो हमें यह समझने की जरूरत है कि जो हम कहानिया पढ़ रहे होते हैं हिस्ट्री के बारे में वो हिस्ट्री में ही embedded होती है हम उन कहानियों को actually directly experience नहीं कर सकते और हम उने खुछ जाके first hand देख नहीं सकते उन वाकियात को इसलिए वो हिस्ट्री का हिस्ट्री का हरे पास best तरीका है कि हम उन तमाम history की narrations को कहानियों को वाकियात को किस तरीके से देखें किस तरीके से इसको एक जिंदा reality के तौर पर देखें एक अच्छी एक खुबसूरत बहतरीन कहानी उन तमाम वाकियात को एक जिंदगी दे देती है वो इलफास इलफास नहीं रहते है वो एक जीते-जाकते character बनके हमारी imagination में चलने लग जाते हैं और हमें उस history के event को समझने में मदद मिलती है तो एक important चीज यह आती है कि जब एक author एक historical narration या कहानी लिख रहा होता है या वाकियात को लिख रहा होता है तो बन्यादी तौर पर वो history के different events को combine करता है और एक कहानी का structure बनाता है और उसके कहानी के अंदर different types के information होती है जो उस वक्त और उस जमाने के अंदर हो रही होती है तो आप अपनी मुतायला पाकिस्तान की किताब ले लें उसके अंदर आपको बहुत से वाकियात मिलेंगे जो आपके दौरे हाजर के वाकियात नहीं हैं तहरीके पाकिस्तान के वाकियात हैं उसमें लोगों की struggle है अब वही वाकियात किसी और तरीके से मुतायला पाकिस्ता में लिखे जाते हैं और वही वाकिया जब आप उर्दू या इंग्लिश की कहानियों में बढ़ते हैं तो उनका बिल्कुल ही इंपेक्ट दूसरा होता है आप बुन्यादी तोर पे एक वाकिया मुक्तलिफ जब राइटर्स लिखते हैं उसमें मुक्तलिफ facts और information जमा करते है तो उसकी जो presentation है वो change हो सकती है एक जो smart student होता है history का वो बिल्कुल इस चीज को जानता है कि जब वो कहानी बढ़ता है सबसे important चीज जो वो देखता है वो यह देखता है कि इसके अंदर जो evidences दिये गए हैं क्या वो credible है जो facts वगएरा present किये गए हैं क्या वो सही है और क्या वो सही हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं यह important चीज है जब हम historical events को पढ़े होते हैं इसका मतलब है कि मुक्तलिफ authors जब historical events लिखते हैं तो उनकी मुक्तलिफ perception होती है मुक्तलिफ informations को combine करके लिखते हैं और वो मुक्तलिफ कहानी पे और मुक्तलिफ conclusion पे end up हो सकते हैं So history है क्या? हमारे सामने common जो history हमें नदर आती है आम तोर पे हम समझते हैं कि political history है कितनी जंगें हुई ही, कब हमारा मुल्क बना और कौन-कौन से president आए, prime minister आए इसके इलावा भी history के अंदर जो important चीज़े आती हैं वो आती है हमारे ideas कहानिया कैसे शुरू ही, ये songs कैसे शुरू हुए, हमारे जो गीत हैं, हमारे जो लिबास हैं, हमारे जो culture है, हमारा जो dance है, हमारी जो बरतनों और jewelry के style हैं, इनकी क्या history है, ये कैसे शुरू ही So art, culture, music, painting, architecture ये तमाम चीज़े history का हिस्सा हैं So जब कभी भी आप history की कोई चीज़ पढ़ रहे होते हो, तो आपके सामने दो important चीज़े आती हैं, जिसको हम कहते हैं, two main meaning of history, जो हमें समझाते हैं History हमें सबसे पहले बताती है, कि ये लोगों की कहानी है और events की कहानी है कि किसी एक specific time में लोग कौन थे, कैसे रहते थे और क्या वाकियात हुए Number two, history क्या बताती है, history बताती है record of time को So सबसे पहले हम शिरू करते हैं, history क्या है, number one, it is a story of people and events History में हमें सिर्फ लोगों के नाम और dates नहीं याद करनी होती हैं जब हम history को पर रहे होते हैं, तो हमें पता चलता है कहानियों के through कि कोई specific space में, कोई specific time में, कोई specific जगा पे लोग रहते थे उनका culture ये था, उनकी values ये थी, उनकी dressing ये थी और उनकी philosophy ये थी, उनके मजाहिब ये थे और वो लोग कहां चले के, और वो सब चीजे कैसे बदल गी, या जो उन लोगों ने बाद में face किया, उसकी क्या वजुहात थी, क्या ऐसे decision थे, कि वो लोग इस consequences पहुँचे, तो history में, जब हम events को पढ़ रहे होते हैं, तो events कहानी की जरूरत नहीं होती है, हम बहुत कम थोड़ी और बहुत interesting part of the history पढ़ा सकते हैं, बच्चे जब in-depth तरीके से उस history को पढ़ते हैं, मुक्तलिफ authors को पढ़ते हैं, वो ये देखते हैं कि हमने facts और evidence से कैसे इस चीज़ को देखना है कि क्या ये कहानी सही कहानी है या नहीं कहानी, क्या ये presentation of people और event सही है या नहीं है तो इस से बुन्यादी तर पर वो मुक्तलिफ perspective को read out कर सकते हैं, और उनको पता चलता है different author किस तरीके से different नतीजे पर पहुशते हैं जब वो एक ही event को बयान कर रहे होते हैं, तो ये बहुत अच्छी foundation है और बहुत सी नहीं चीज़ों को सीखने का number two, history जो है, it's a record of time of the past और definitely history जो है और time इसका आपस में relationship है हम जब चीज़ों को events को पीछे देखते हैं, तो हमें ये पता चलता है कि ये किसी specific time पे हुए थे और हम ये देखते हैं कि किस तरीके से development होती है, किसी भी idea की, किसी भी art की, किसी भी music की या किसी भी event की, वो यकदम नहीं हो जाती, उसका एक order होता है, और हम ये देखते हैं कि हमारे past और present के क्या relationship है या हमारे present और future का क्या relationship होगा, जो फैसलिये कल किये गए थे, उसके consequences आज क्या हैं, जो आज किये गए हैं, उनके future में क्या हो सकते हैं और लोग जो अभी choices या believe कर रहे हैं, जो उनके हैं, वो मुस्तक्बिल में जाके उनने क्या देंगे record of the time के अंदर important अगली जो चीज आती है, वो यह आती है, कि हमें इस चीज का बता चलता है, कि there is a relationship between time and change as well चीज़े static नहीं रहती ही, वो बदल जाती है, और इसके लिए हमें इसकी specific vocabulary भी सीखनी पड़ती है, कि year क्या है, decades क्या है, generation क्या है, century क्या है, और कौन सा जो sequence था, वो कब हुआ था, और बच्चे बहुत से सवालाद करते हैं, कि यह वाकिया कब हुआ, उन वाकिया की dates, उन हमारी decision making की वज़ा से आज हमें ऐसे हैं, आज हमारी decision है, वो हमारे future को कैसे impact करेंगे, और कैसे जो आज हमारे पास ideas हैं, वो मुस्तक्बिल में जाके हमें कैसे effect करेंगे, बच्चों को जब हम history पढ़ा रहे होते हैं, तो important चीज़ जो हमने उनको दिखानी है, कि जो आप कह क्या होता है, ये बच्चों को critical thinking skills से build up होती हैं बच्चों के अंदर, और बच्चे critically story को देखते हैं, क्या सवालाद बच्चे कर सकते हैं, judge the value of historical event, कि वो historical event हुआ है, उसकी क्या value है, क्या वो सही है या नही है, claim करें what is true or good, जो उस कहानी में claim किया गया है, उसको judge करें, कि कितना authentic है, enough to look further into the event or a topic, जब वो किसी topic को पढ़ रहे हो, उसको मजीद पढ़ रहे हो, तो उनके अंदर curiosity हो, और skeptical enough to look for more than one account of an event or life, जब वो किसी एक author की कहानी पढ़े हैं, तो उसी event पर दूसरे authors की कहानी पढ़ के देखें, कि क्या इसने सही कहा था, हर चीज पर फोरण य कर रहे हैं, कि हम यह देखते हैं कि कैसे हमारे biases develop होते है historically, कैसे हमारे opinion develop होते है historically, लोग पहले दिन पूरी थीरी नहीं बनाते, लोग पहले दिन पूरे अकायद नहीं बनाते, लोग पहले दिन culture और values एक दिन में नहीं बनाते, यह सदियों में बनते हैं, और यह सफर कैसे ह इसको find out कर सकें.